तो यह है एक बहुती पुराना और ट्रेडिशनल रियांग गाउं कुछ कुछ यहां पर नया कंस्रक्शन भी हो रहा है और हम खड़े हैं एक ट्रेडिशनल रियांग गर के बाहर जिसके बारे में हमें बताएंगे यहां पर क्या नाम है आपका अब नमस्ते मेरा नाम है नमीता रियांग और मेरा गाउ के नाम है कला चुरा पद्ददेबा और आप क्या करते हैं मैं हाज वाइफ हो अच्छाव वाइफ है और आपका जो आपने यह भी ड्रेस पेना है यह बहुत ही सुंदर ड्रेस है और अभी तक हम देख के आये हैं लोग हम काफी सारे लोगों से मिले लेकिन अभी ऐसा ड्रेस मैं नहीं देखा तो यह ड्रेस के बारे में बताएंगे यह हमेरा रियांग कल्चर ड्रेस एय रिषा और यह तरी नइ और यह ये स्टीज और यह रंग सुनद और यह थे नबगने तो यह जो ज्वैलरी है जो यह जवेरा année आपके ज्वैलरी यह आप बजार से लाते हैं या खुद बनाते हैं यह बजार से लाते हैं और यह खुद बनाया है तो यह कितना टाइम लगता है आपको यह पूरा बनाने में ड्रेस एक विक में आप यह पूरा ड्रेस बनाते हैं तो अब थोड़ा आप हमें गर दिखाएंगे जो यह पूरा बैंबू का बना है और यहां पर जो अंकल है यह इनका गर है यह अंकल खुद बांबू आर्टिस्ट है क्राफ्ट्समेन है तो यह बैंबू फिशिंग नेट्स बनाते हैं और साथ-साथ हम आपको दिखाते हैं सीडी एक मिनट तो यह गर हमें दिखाएंगे नमिता जी चलिए अरी बाबा जो पाइव यह जो हम कहते हैं वो भी बैंबू का है गद्दे रखे हैं और आप देख पा रहे हैं कि ये पूरा गर बैंबू का है और बहुती सुन्दर गर है और अब आधुनिक सुविदाएं भी सब है इसमें लाइट वगएरा है लेकिन लाइट का भी कुछ फिक्स नहीं रहता यहां आती जाती रहती है आपको नाम क्या है तभी अल्जिया आप कौन से क्लास में है वन में आपको बॉक्सिंग पसंद है लड़ाई करना पसंद है आपको चोट लग गया मुझे आपको नहीं कोई बात नहीं हो तुम्हें उसको उसके लिए हो कर रहा हूं बहुत थाकत बॉड़ी दिखाई यह हैं हमारे बॉक्सिंग चैंपियन लेकिन लाइट नहीं आरा ज्यादा नमिता जी बहुत बहुत दन्यवाद आपका यह मिट्टी का है और यहां करीब 35 परिवार रहते हैं और जो रियांग कम्यूनिटी है उनका कल्चर बहुत ही रिच बहुत ही सुन्दर और बहुत ही डिवर्स है कर दो